हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। तो आज हम आपको बता रहे हैं कि आप एक Automatic Pool अपने माइनक्राफ्ट वर्ल्ड में कैसे बना सकते हैं। तो देख सकते हैं ये कुछ ऐसे काम करता है। आप जैसे लीवर को दबाएंगे, अरे मतलब लीवर को दबाएंगे तो ये बंद हो जाएगा, जिस पे आप चल भी सकते हैं। और जैसे ही वापस लीवर को दबाएंगे, क्या कहते हैं, पानी वापस आ जाएगा। तो काफ़ी कूल सा चीज़ है। इसे बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक बहुत बड़ा जगह चाहिए, क्योंकि ये बिल्ड बहुत बड़ा है। और उसके बाद आपको सिक्स ब्लॉक इंटू सिक्स का, का एरिया कवर करना है, मतलब कि डिग करना है। तो ये मेरा सिक्स ब्लॉक था और इससे फर्स्ट ब्लॉक लेके यहाँ इधर भी सिक्स ब्लॉक लेंगे, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ। और इसके बाद आपको इसे पूरा मतलब कि स्क्वायर की तरह कर देना है, सिक्स इंटू सिक्स। सारे ब्लॉक को हटा देना है कुछ इस तरह। और उसके बाद आपको फिर चार ब्लॉक डीप अंदर की ओर तोड़ना है। तो ये पहला था, दूसरा, तीसरा, चौथा। और फिर आपको इसी तरह बाकी सारे डर्ट ब्लॉक को हटा देना है। कुछ इस तरह से दिखेगा ये गड्ढा, ये पूरा एक स्क्वायर है। उसके बाद आपको एक ब्लॉक एक कोई भी साइड से लेके छोड़ देना है कुछ इस तरह, जैसा मैं कर रहा हूँ आप ऐसा फॉलो करिए। फिर एक लाइन ड्रॉ करना है रेडस्टोन से, और फिर आपको स्टिकी पेस्ट सिलेक्ट करना है और उसे कॉर्नर पे लगाना है कुछ इस तरह, ऊपर की ओर मौत होना चाहिए और एक एक ब्लॉक छोड़ के। उसके बाद फिर से एक ब्लॉक छोड़ के लाइन के उस तरफ आपको लगाना है स्टिकी पिस्टन कुछ इस तरह ऊपर की ओर, और फिर बाकी सारे को कनेक्ट कर देना है उस मेन लाइन से। उसके बाद सीधे जो आप देख रहे हैं वहाँ आपको गड्ढा करना है, यहाँ दो ब्लॉक अंदर की ओर, फिर एक ब्लॉक ऊपर करना है और उस पर रेडस्टोन डर्ट लगाना है, फिर एक और ब्लॉक ऊपर करना है। तो मैं इसे डिग कर लेता हूँ कि थोड़ा सा आसानी हो आगे जाने को। हाँ, और इसके ऊपर आपको रख देना। फिर आप एक और ब्लॉक तोड़ेंगे, आप उससे बाहर आ जाओगे, मतलब कि आपका आसमान खुल जाएगा। उसके बाद आपको वापस पीछे जाना है, ऊपर सरफेस पे आना है और जहाँ पे आपने छेद किया वहाँ जाना है और उसके ऊपर एक ब्लॉक रख दीजिए। उससे पहले आप देख लीजिए कि आपका रेडस्टोन उसके ऊपर है, नीचे है कि नहीं, और फिर आप लीवर दब लगा दीजिए। और लीवर जैसे ही ऑन करेंगे देख लीजिए कि आपका स्टिकी पिस्टन सारा काम कर रहा है कि नहीं। उसके बाद आपको उसके बाद आपको स-, अ, स-, क्या कहते हैं, गेजल टेराकोटा ले लेना है, कोई भी कलर चलेगा, बस वो गेजल्ड होना चाहिए। और उसके बाद एक ब्लॉक नीचे से छोड़ के दो ब्लॉक जिस तरह मैं कर रहा हूँ वैसा करें, कुछ इस तरह से आपको एक ब्लॉक डीप छेद कर देना है, वो भी हर साइड में, हर साइड में कुछ इस तरह।
और जहाँ डिग गया आपको वहाँ पे गेजल्ट क्या कहते हैं टेराकोटा लगा देना, वो भी हर साइड में कुछ इस तरह। उसके बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा, कुछ ऐसा। और उसके बाद आपको स्लाइम ब्लॉक लाना है और ऐसे कुछ इस तरह से लगा देना है, तीन तीन का दो। और क्या कहते हैं, ओप्स, आपको हनी ब्लॉक ऐसे लगाना है, फिर स्लाइम ब्लॉक। आप ये मेक श्योर करिएगा ना कि क्या कहते हैं ये जो लाइन दिख रहा है ना उसी के से इस दोनों तरफ क्या कहते हैं होना चाहिए, जिस तरह से मैंने किया है। अगर आप इस तरफ से मतलब तीन तीन का लेंगे ना तो आपका नहीं काम करेगा, आपका क्या कहते हैं लीवर के एकदम सामने होना चाहिए। उसके बाद आपको क्या कहते हैं कॉर्टेक्स ब्लॉक सिलेक्ट करना है और ये जो दिख रहा है इसके ऊपर कवर कर देना है। जैसे ही कवर हो जाए आप क्या कहते हैं एक बार चेक कर लीजिए कि आपका काम नहीं कर रहा है, कोई गलती नहीं हो गई है, मतलब कि आप सुधार सके हो। फिर एक क्या कहते हैं ब्लॉक किनारे से आपको आउटलाइन की तरफ तोड़ लेना है और सारे कॉर्नर में टेराकोटा लगा देना कुछ इस तरह से। उसके बाद आपको वाटर बकेट लेना है और पूरा पानी अच्छे से फिल कर देना है, अच्छे से फिल करिएगा पूरा एकदम कुछ इस तरह से। और उसके बाद आपको कॉर्डेक्स स्लैब सिलेक्ट करना है और किनारे से मतलब कि जो लाइन आपने डिग किया था पिछला ब्लॉक उसे कवर कर देना है कुछ इस तरह से। जल्दी से मैं आपको आगे ले जाता हूँ, देख सकते हैं मैंने ये कवर कर चुका हूँ और वो बाकी सब गलती है मैं उसे तोड़ देता हूँ। हाँ, कुछ इस तरह से होना चाहिए। उसके बाद आपको फिर से कॉर्डेक्स ब्लॉक सिलेक्ट करना है और उसे एक और लाइन लेके उसे मतलब कि ब्लॉक को तोड़ना है और जल्दी जल्दी एकदम आपको क्या कहते हैं ये भर देना है कॉर्टेक्स ब्लॉक। और जल्दी करें क्योंकि अगर आप क्या कहते हैं थोड़ा टाइम ले सकते हैं तो आपका रेडस्टोन पानी के कारण बह भी सकता है। तो बस यही थी और ये कंप्लीट हो जाएगा आपका बिल्ड। उसके बाद आप एक बार चेक कर लीजिए कि आपका बिल्ड काम कर रहा है कि नहीं। ये काफ़ी इजी बिल्ड था। तो thank you for.